खमा गणेशा, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। सर्दियाँ आ गई है और सर्दियों के मौसम में बहुत ही ताज़ी हरी सब्जियाँ आती है, तो उसी में एक mooli ki sabji है, बहुत ही बढ़िया होती है सब्जी। ये मूली की कई तरह से बनाई जाती है, लेकिन आज मैं आपको अपने तरह से एक mooli ki sabji बनाकर बताऊंगी जो कि बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पर मैंने एक मूली ली है, जिसमें मैंने मूली भी ले ली और उसके पत्ते भी ले लिए। आप चाहें तो यह सब्जी सिर्फ मूली के पत्तों के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादातर मूली और पत्ते दोनों के साथ बनाती हूँ। यहाँ पर मैंने आधा कटोरी मूंग मोगर ली है, जिसको मैंने आधा घंटा पानी भिगो दिया, जिससे ये नरम हो गई है। तो अब हम इसकी सब्जी बनाएंगे। सबसे पहले मूली को हम उबाल कर अच्छी तरह से इसका पानी निकाल देंगे, टाइट एकदम, बिल्कुल पानी नहीं रखेंगे। तो मूली उबल रही है तब तक हमने एक गांठ लहसुन की और एक हरी मिर्च ली, यानी नौ से दस कली लहसुन है और एक हरी मिर्ची। इसको हम हमान दस्ते में अच्छे से कूट लेंगे। इसमें थोड़ा लहसुन ज़्यादा पड़ता है, जिससे कि ये बहुत ही टेस्टी सब्जी होती है। तो यहाँ पर देखिए इसको कूट लिया है, गैस पर पैन रखा है और दो चम्मच हम तेल लेंगे। यह मूली की देसी सब्जी है, मतलब देसी खाना है mooli ki sabji. कई तरह से लोग अलग-अलग तरह से बनाते हैं। तो आज हम मूंग मोगर और mooli ki sabji बना रहे हैं। बहुत ही बढ़िया सब्जी होती है, आप एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखना। तो तेल गरम हो गया, हमने एक चम्मच जीरा डाला। जीरा हमारा भुन गया तो गैस को बिल्कुल धीरे कर दे, वरना आपके लहसुन और हरी मिर्ची जल जाएंगे। तो गैस को धीरे करके कुटी हुई हरी मिर्ची और लहसुन हम डालेंगे और हल्का इनका कलर चेंज हुए इतने हमको इसका भुनना है, जलाना नहीं है, एकदम काला नहीं करना है, बस हल्का सा भुन जाए, जिससे कि इसकी बहुत ही बढ़िया एकदम खुशबू आती है लहसुन और हरी मिर्ची की, वो स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब हम डालेंगे यह मूंग मोगर और इसे भी हम इनके साथ भून लेंगे। थोड़ी देर भुनेंगे, दो, दो मिनट के करीब। और गैस को देखिए बिल्कुल या तो धीरे रखिए या मीडियम रखिए। तो यहाँ पर हम दाल को पहले भून लेते हैं तेल में और मसाले के साथ, इसमें लहसुन और मिर्ची के साथ। इसी के साथ हम एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। तो अब धीमी आंच पर इन मसालों को भी दाल के साथ भून लेंगे। आप आंच का ध्यान रखना, अगर आपने गैस तेज़ रखा तो ये जो मसाले हमने डाले ये जल सकते हैं। तो धीमी आंच पर मसालों को भी दाल के साथ भून लिया। और अब जो हमने यह मूली है जिसको हमने उबाल कर इसका पूरा पानी निचोड़ लिया है वो डालेंगे। तो अब इसी के साथ हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। अब मूली को भी इन सब मसालों और दाल के साथ थोड़ा भून लेंगे दो मिनट के करीब। तो यह सब्जी आप बनाकर बाजरे की रोटी के साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया लगती है। जब भी mooli ki sabji बनती है, मैं तो बाजरे की रोटी बनाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको भून लिया है मूली को भी मसालों के साथ। और अब हम डालेंगे पानी, क्योंकि यह बाजरे की इस रोटी के साथ खानी है तो मैं इसमें थोड़ा रस्सा रखूँगी और इसमें थोड़ा सा, रस्सा अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपको कम पसंद हो तो आप कम भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ करीब आधा ग्लास पानी डाला है और ढक्कन लगाकर मीडियम आंच पर हम इसे पकने देंगे।
तो लगभग पाँच से छः मिनट मैंने यहाँ पर इसे पका दिया है। यहाँ पर लाइट चली गई तो आपको साफ़ नहीं दिख रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए अभी दाल जो है एकदम हमारी खड़ी खड़ी है। हमें दाल को यहाँ पर ध्यान रखना है, गलाना नहीं है। तो इसी के साथ हम डालेंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल है जो कि पिसे हुए हैं और इसकी जगह आप काले तिल भी ले सकते हैं और एक चम्मच अमचूर पाउडर डाला है। मैं वैसे ज़्यादातर इसमें काचरी पाउडर डालती हूँ क्योंकि वो भी खट्टा होता है, लेकिन आज मैंने एक चम्मच अमचूर पाउडर डाला है। और अब हम धीमी आंच पर इसे फिर से पकने के लिए रख देंगे। और यहाँ पर दो या तीन मिनट हमने और पका लिया और देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो इसमें आपको ध्यान यही रखना कि मूली को हम पहले उबाल देंगे अच्छे तरह से और मोगर को भी भिगो देंगे और बाद में हमें इसे इतना पकाना है कि इसका जो दाना है मोगर का यानी दाल का, वो गलना नहीं चाहिए, तभी यह सब्ज़ी अच्छी लगती है। तो देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे और आप इसे बाजरे की रोटी के साथ, मक्की की रोटी के साथ, ज्वार की रोटी के साथ बनाकर खाइए, बहुत ही बढ़िया बनती है और बहुत ही स्वादिष्ट होती है और सर्दियों के मौसम में तो यह ज़रूर बनाएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।